Hello friends, Swarra's Sweet Delights में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ दही वड़े या dahi bhalle, और घर पे बड़ी आसानी से बन जाते हैं। तो चलो देखें इसकी रेसिपी। हम दही वड़े की सामग्री देख लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे है उड़द दाल, और मैंने इसे 4 घंटे के लिए भिगो लिया था और फिर पीस लिया है। आप देख सकते हो इसे मैंने मोटा ही पीसा है और पीसते समय पानी बहुत ही कम डाला है। 1 से 2 चम्मच पानी में ही मैंने इसे पीस लिया है। आप चाहो तो इसे और थोड़ा मोटा पीस सकते हो, लेकिन मुझे इतनी कंसिस्टेंसी काफ़ी है। और पीसते समय मैंने इसमें 2 हरी मिर्चें और स्वादानुसार नमक डाला था। यहाँ पे है आधा लीटर दही, यहाँ पे है धनिए पुदीने की चटनी और ये इमली और खजूर की चटनी है। और दोनों का वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर लिया है, जिसकी लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हो। यहाँ पे है भुना हुआ जीरा 1 चम्मच, और मैंने इसे दरदरा कूट लिया है। नमक है स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला। ये है सेव, बारीक सेव है ये, और ये ऑप्शनल है। और ये है चीनी, मैंने 1/4 कप ली है, और आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हो आपके स्वाद अनुसार। इस मिक्सचर को हम 1-2 बार अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे हमारे वड़े हल्के बन जाएंगे। हमारा तेल अब अच्छे से गर्म हो चुका है और उसमें अब हम आटा डालेंगे। मैं चम्मच की हेल्प से डाल रही हूँ। आप यहाँ देख सकते हो फेंटने की वजह से हमारे वड़े अच्छे से फूल गए हैं और इन्हें हम अब पलट देंगे हल्के से। और ध्यान रखें कि हमें इन्हें मीडियम से स्लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है, तेज़ आंच पे नहीं फ्राई करना, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। आप यहाँ देख सकते हो वड़ों का कलर चेंज हो गया है, सुनहरे हो गए हैं और अच्छे से फ्राई भी हो गए हैं। अब हम इन्हें निकालेंगे। यहाँ पे मैंने एक बोल भर के पानी लिया है और उसमें अब हम ये हमारे फ्राई किए हुए वड़े डालेंगे। और आप ये पानी हल्का गुनगुना भी ले सकते हो, मैंने नॉर्मल पानी लिया है। और हम सभी वड़ों को इसमें डाल देंगे। इसे हम थोड़े टाइम के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे ये वड़े पानी सोख कर ले और ये सॉफ्ट हो जाए। आप यहाँ देख सकते हो हमारे ये वड़े फूल के डबल हो गए हैं और पानी अच्छे से सोख लिया है। अब हम इसे निचोड़ेंगे, इसका पानी हल्के हाथ से इसके दबा लेंगे और प्लेट में रख देंगे।
हमने इनका पानी निकाल के निचोड़ लिया है और आप अगर चाहो तो इन्हें पानी के बदले में छाछ में भी भिगो के रख सकते हो। दही को हम पहले अच्छे से फेंट लेंगे। अभी इसमें हम चीनी मिलाएंगे और साथ ही में हम नमक भी डालेंगे थोड़ा। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो शुगर मेल्ट हो गई है, अच्छे से इसमें घुल गई है। और इसमें मैंने 1/4 कप पानी डाला है इसे राइट कंसिस्टेंसी में लाने के लिए। इसमें अब मैं थोड़ा सा भुना जीरा डालूंगी, थोड़ा हम ऊपर से डालेंगे, एक आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ। और साथ ही में मैं एक चुटकी इसमें चाट मसाला भी डालूंगी, जिससे ये दही का स्वाद और बढ़ जाएगा। और अब हम इसे मिक्स कर लेंगे दोबारा। इस दही को अब हम फ्रिज में रख देंगे और फिर सर्व करने समय हम ठंडा दही यूज़ करेंगे, जिससे हमारे दही वड़े और स्वादिष्ट बनेंगे। एक बोल में मैं सबसे पहले नीचे थोड़ा सा दही डालूंगी, उस पर हम वड़े रख देंगे। ऊपर से मैं फिर से दही डालूंगी। हम अब थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, साथ ही में हम थोड़ा सा चाट मसाला भी डालेंगे, थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देंगे हम। आप दही वड़ों को ऐसे भी खा सकते हो, लेकिन यहाँ पे हमने चटनी बनाई है तो हम चटनी भी डालेंगे इसके ऊपर। अब हम इस पे थोड़ी सी सेव डालेंगे। मैं आपको बताती हूँ कितने अच्छे बने हैं। आप देख सकते हो इसका टेक्सचर, और ये खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट है। यम्मी। आप ये दही वड़े घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।